Hello student, welcome to Smart Chemistry. Previous lecture में हमने एक नया बायोमोलिक्यूल शुरू किया, यानी हमने प्रोटीन को शुरू किया था। प्रीवियस लेक्चर में ही हमने अल्फा अमाइनो एसिड को बहुत ही अच्छी तरह से समझ लिया है। हमने देखा है कि जब बहुत सारे अल्फा अमाइनो एसिड एक दूसरे से peptide linkage के जरिए से जुड़कर एक बड़ा सा मॉलिक्यूल तैयार करते हैं, उसे ही हम प्रोटीन कहते हैं। देखिए, वर्ड इस्तेमाल हुआ था peptide linkage. तो चलिए आज के लेक्चर में हम यही देखते हैं कि peptide linkage किसे कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डियर स्टूडेंट, क्या होता है जब एक अल्फा अमाइनो एसिड का OH ग्रुप, ठीक है, जब एक अल्फा अमाइनो एसिड का OH ग्रुप दूसरे अल्फा अमाइनो एसिड के H group के साथ, ठीक है, क्या होगा, एक अल्फा अमाइनो एसिड है, उसका जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप है उसका OH और दूसरे जो अल्फा अमाइनो एसिड है उसका जो NH2 group है उसका H, तो वहां से, यहां से होगा क्या, यहां से OH और यहां से H, H2O बनकर निकल जाते हैं। क्या बनकर निकल जाते हैं, H2O बनकर निकल जाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ इस तरह की अमाइड लिंकेज तैयार हो जाती है। देखो यहाँ CO बचा है ना, और यहाँ कौन बचा, NH। क्यों? क्योंकि यहाँ से OH निकल गया है और यहाँ से H निकल गया। जब यहाँ से H निकला तो कौन बचा, NH बचा है ना, और यहाँ कौन बचा, CO। और ये CO और NH क्या हो गए, एक दूसरे से लिंक हो जाएंगे। तो इस तरह से यहाँ अमाइड लिंकेज तैयार होती है। इसी अमाइड लिंकेज को हम क्या कहते हैं, peptide linkage कहते हैं। तो जब एक अल्फा अमाइनो एसिड के कार्बोक्सिलिक ग्रुप का OH दूसरे अल्फा अमाइनो एसिड के NH2 group के H के साथ H2O बन के निकल जाता है, तो वहां जो अमाइड लिंकेज तैयार होती है इसे ही हम peptide linkage कहते हैं। ठीक है, तो यहां जो ये लिंकेज तैयार हुई है इसे हम क्या कहेंगे, peptide linkage कहेंगे। देखिए क्या होता है, जब एक अल्फा अमाइनो एसिड और दूसरा अमाइनो एसिड से क्या निकल जाएगा, H2O का molecule, molecule निकल जाएगा, तो वहां peptide linkage तैयार होगी। बताइए कितने मॉलिक्यूल जुड़े, एक ये वाला जुड़ा है और एक ये वाला जुड़ा है। इस तरह से दो अल्फा अमाइनो एसिड से एक बड़ा सा मॉलिक्यूल तैयार, इस तरह का एक मॉलिक्यूल तैयार हुआ है। ठीक है, तो इस तरह के मॉलिक्यूल को हम कहेंगे dipeptide. क्या कहेंगे इसे हम, dipeptide हम कहेंगे, है ना। जब दो अल्फा अमाइनो एसिड एक दूसरे से peptide linkage के जरिए से जुड़ेगी तो हम इसे क्या कहेंगे, dipeptide कहेंगे। तीन अगर अल्फा अमाइनो एसिड एक दूसरे से जुड़े हैं, ठीक है, एक अल्फा अमाइनो एसिड, फिर दूसरा अल्फा अमाइनो एसिड, फिर तीसरा अल्फा अमाइनो एसिड, उनमें से क्या निकला है, H2O का मॉलिक्यूल निकल गया और वहां अमाइड लिंकेज बन गई है, मतलब peptide linkage वहां बन गई है। तो इस तरह से जो तीन मॉलिक्यूल वाला, तीन अल्फा अमाइनो एसिड वाला जो मॉलिक्यूल तैयार होगा इसे हम क्या कहेंगे, tripeptide, ठीक है। चार अल्फा अमाइनो एसिड वाला टेट्रा, इसी तरह से पेंटा, ठीक है। अब जब बहुत सारे अल्फा अमाइनो एसिड एक दूसरे से peptide linkage के जरिए से जुड़ जाएंगे तो इस तरह के मॉलिक्यूल को, बड़े से मॉलिक्यूल को हम क्या कहेंगे? पॉलीपेप्टाइड। क्या कहेंगे इसे हम? पॉलीपेप्टाइड कहेंगे। तो जो प्रोटीन होता है यही पॉलीपेप्टाइड होता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे अल्फा अमाइनो एसिड, बहुत सारे अल्फा अमाइनो एसिड, ठीक है, हजार, दो हजार, बहुत सारे किस्म के अल्फा अमाइनो एसिड एक दूसरे से क्या होते हैं, peptide linkage के जरिए से जुड़ जाते हैं, जिसकी वजह से एक बड़ा सा मॉलिक्यूल तैयार होता है और इसी बड़े से मॉलिक्यूल को, इसी मैक्रो मॉलिक्यूल को हम प्रोटीन कहते हैं। तो प्रोटीन इज पॉलीपेप्टाइड। क्यों? क्योंकि ये बहुत सारे अल्फा अमाइनो एसिड से जुड़कर मिलकर बना है और वहां बहुत सारी peptide linkage मौजूद है। चलो बात समझ में आ रही है। तो मतलब ये हुआ कि, अ, जो प्रोटीन होता है इसमें बहुत सारे अल्फा अमाइनो एसिड होते हैं। अगर आप यहाँ देखोगे तो देखिए ये बहुत सारे, अ, जो है अमाइनो एसिड एक दूसरे से अगर आप देखोगे तो ये peptide linkage के जरिए से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो इस तरह से एक बहुत बड़ा सा, ये सिर्फ छोटा ब-, लिखा हुआ है, हाँ, ये बहुत सारे एक दूसरे से जुड़े हुए कंटिन्यूअसली इस तरह से आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये जो मॉलिक्यूल तैयार होगा इसे हम क्या कहते हैं, प्रोटीन कहते हैं। देखिए प्रोटीन जो होता है इसे इस तरह से रिकॉग्नाइज किया जाता है, इस तरह से पैसा, पहचाना जाता है कि इसका ये जो, ये जो एंड होता है तो वहाँ कौन सा, कौन होता है, वहाँ नाइट्रोजन ग्रुप होता है, ठीक है। एक जो एंड होता है वहाँ कौन होता है, नाइट्रोजन होता है, ठीक है। एक अल्फा अमाइनो एसिड का नाइट्रोजन वहाँ होता है जिसे हम एन टर्मिनल कहते हैं, ठीक है। और एक जो उसका आखिर जो दूसरा सिरा होता है, जो दूसरा एंड होता है, वहाँ कार्बोक्सिलिक ग्रुप मौजूद होता है। और दूसरे एंड जो होता है, जो दूसरा सिरा होता है प्रोटीन का, उसे हम सी टर्मिनल कहते हैं, ठीक है। तो जो प्रोटीन होता है उसके जो टर्मिनल होते हैं, एक टर्मिनल पर बात भी बात है कि कौन होगा, नाइट्रोजन होगा, और दू-, दूसरा टर्मिनल होगा वहां कौन होगा, कार्बोक्सिलिक ग्रुप होगा। तो जहां नाइट्रोजन होता है जिस टर्मिनल पर, उस टर्मिनल को हम कहते हैं एन टर्मिनल। और जहां जिस टर्मिनल पर, अ, जिस एंड पर कार्बोक्सिलिक ग्रुप होता है, उस एंड को, उस टर्मिनल को हम कौन सा टर्मिनल कहते हैं, उस एंड को हम कौन सा एंड कहते हैं, सी टर्मिनल कहते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको peptide linkage बहुत आसानी से समझ में आ गई होगी। चलिए अब ये देखते हैं कि प्रोटीन की कौन-कौन सी टाइप होती है। देखिए प्रोटीन की जो टाइप है उसमें एक टाइप होती है फाइब्रस प्रोटीन। फाइब्रस प्रोटीन जो होते हैं उनमें जो प्रोटीन, जो प्रोटीन होता है, अगर प्रोटीन फाइब्रस फॉर्म में मौजूद है, मतलब रेशो के फॉर्म में जो धागा होता है, अगर आपने देखेंगे तो जो स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट धागे के फॉर्म में अगर प्रोटीन मौजूद है, फाइब्रस फॉर्म में अगर प्रोटीन मौजूद है, तो इस तरह के प्रोटीन को हम कहते हैं फाइब्रस प्रोटीन। और ये प्रोटीन, अ, ख़ास तौर से जो हमारा जो मसल्स होती हैं, यानी, अ, जो मायोसिन नाम का जो प्रोटीन होता है, वहाँ फाइब्रस प्रोटीन होता है। इसी तरह से जो हमारे बाल हैं, ठीक है, हमारे जो नाखून है, यहाँ कैरेटीन नाम का प्रोटीन होता है और ये प्रोटीन भी कैसा होता है, फाइब्रस होता है, स्ट्रेट चेन में ये पाया जाता है, इसीलिए हम इसे कहते हैं ये फाइब्रस प्रोटीन होता है, ठीक है। इस तरह से जो है स्ट्रेट चेन में वो पाया जाएगा, फाइब्रस फॉर्म में वो पाया जाएगा, ठीक है। तो कौन कौन सी इसके एग्जाम्पल है? मायोसिन जो जो मसल्स हैं वो मसल्स में पाया जाता है। इसी तरह से बाल और जो नाखून के अंदर जो प्रोटीन होता है यानी कैरेटीन नाम का जो प्रोटीन होता है, ये भी एक फाइब्रस प्रोटीन है। प्रोटीन की दूसरी टाइप होती है ग्लोब्यूलर प्रोटीन। देखिए ग्लोब्यूलर प्रोटीन ऐसे प्रोटीन होते हैं जिनमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा पेचीदा फॉर्म में रहेगा, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म में, बहुत ज़्यादा इस तरह से फोल्डिंग फॉर्म में जो है प्रोटीन पाया जाएगा। इसके एग्जाम्पल में आता है इंसुलिन। जो इंसुलिन जो हार्मोन है वो इसकी एक एग्जाम्पल है। इसी तरह से अल्ब्यूमिन जो अंडे के अंदर जो प्रोटीन पाया जाता है, अल्ब्यूमिन नाम का जो प्रोटीन होता है वो भी ग्लोब्यूलर प्रोटीन होता है। इसी तरह से जो ब्लड जो ब्लड होता है उसके अंदर जो हीमोग्लोबिन नाम का जो जो प्रोटीन होता है, ये भी प्रोटीन ग्लोब्यूलर प्रोटीन होता है, ठीक है। क्योंकि ये प्रोटीन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ज़्यादा फोल्डिंग के फॉर्म में रहेगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा पेचीदा फॉर्म में ये रहेगा, इसलिए इस प्रोटीन को हम कौन सा प्रोटीन कहेंगे, ग्लोब्यूलर प्रोटीन कहेंगे, ठीक है। तो इस तरह के फॉर्म में अगर प्रोटीन पाया जा रहा है तो हम इसे ग्लोब्यूलर प्रोटीन कहते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको peptide linkage और प्रोटीन की टाइप भी आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि प्रोटीन के स्ट्रक्चर का स्टडी किस तरह से किया जाता है, प्रोटीन के स्ट्रक्चर को किस तरह से क्लासिफाई किया जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। जब तक अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।